नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं यूपी न्यूज़ और मैं हूं अनूप श्रीवास्तव। दोस्तों, आज बात करते हैं बृजभूषण शरण सिंह की। जी हां, ये वही बृजभूषण शरण सिंह हैं जिनके खिलाफ दिल्ली में पहलवान पिछले 23 अप्रैल से धरने पर बैठे हैं और ये पहलवान दूसरी बार धरने पर बैठे हैं। आपको मालूम होगा कि जनवरी में भी विनेश फोगाट और साक्षी मलिक और तमाम पहलवान जो थे, महिला पहलवान जो है वो धरने पर बैठे थे और तब पूरे देश में तहलका मच गया था। ये सभी अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं हमारे देश के और जिन्होंने बृजभूषण शरण सिंह पर यह आरोप लगाया कि वो उनका यौन शोषण करते हैं, यानी पहलवानों का, जो महिला पहलवान हैं उनका यौन शोषण किया जाता है और साथ ही साथ जो है वो कुश्ती संघ को जो है बिल्कुल एक तानाशाह यानी डिक्टेटर की तरह चलाते हैं। जनवरी में भी कड़कती ठंड में ये धरना कई दिनों तक चला था जंतर मंतर पर और उसके बाद फिर अनुराग ठाकुर जो केंद्रीय मंत्री हैं, सूचना प्रसारण केंद्रीय मंत्री, उन्होंने पहलवानों से बात की। उसके बाद एक कमेटी का गठन हुआ और उस कमेटी में इनके आरोपों की जांच की लिए समिति, उस समिति ने जांच की। उसमें विनेश फोगाट को भी रखा गया और उस समिति की रिपोर्ट जो है वो पाँच अप्रैल को सबमिट भी कर दी गई सरकार को, लेकिन उसे सार्वजनिक नहीं किया गया और नहीं अब तक, यानी तेईस अप्रैल तक उस पर कोई कार्रवाई की गई, तकरीबन अट्ठारह दिनों तक। नतीजा, तीन महीने के बाद ये महिला पहलवान और बजरंग पुनिया सहित तमाम जो महिला पहलवान हैं जिन्होंने हमारे देश का नाम रोशन किया है पूरी दुनिया में, वो एक बार फिर से धरने पर बैठे हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर अगर इन पहलवानों ने ये आरोप लगाया है तो इसकी जांच हुई और जांच हुई तो उसकी रिपोर्ट में क्या आया और उसे सार्वजनिक नहीं किया गया, क्यों नहीं किया गया, पहली बात। दूसरी बात कि जो अब हमें अभी ताज़ा जानकारी मिली है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार की ओर से उनके वकील ने हलफनामा दाखिल किया है कि दिल्ली पुलिस इस मामले में अब FIR आज दर्ज कर सकती है, या जब तक ये वीडियो आपके पास पहुंचेगा, जब आप इसे देखेंगे तब तक हो सकता है कि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी होगी। जाहिर सी बात है कि बृजभूषण शरण सिंह के आ, आ, मुश्किलें जो हैं वो बढ़ने वाली हैं। हालांकि बृजभूषण शरण सिंह ने अभी एक दिन पहले एक वीडियो भी जारी किया था जिनमें उन्होंने कहा था कि अगर आंच आएगी जीवन पर और उनके प्रतिष्ठा पे आंच आएगी तो ऐसा जीवन जीना वो पसंद नहीं करेंगे, और ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुआ था। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल उठता है वो ये है कि आखिरकार इतने गंभीर आरोप लगने के बाद दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की, या जांच क्यों नहीं की, या FIR दर्ज क्यों नहीं की, क्यों सुप्रीम कोर्ट के कहने पर या क्यों सुप्रीम कोर्ट के नोटिस के बाद दिल्ली पुलिस को यह कहना पड़ा कि हम उसके खिलाफ FIR दर्ज करने जा रहे हैं।
आखिर वो हमारे देश के पहलवान हैं, हमारे हमारे लिए उन्होंने मेडल जीते हैं दुनिया भर में, हमारे देश का नाम रोशन किया है, नाम है उनका। और इस कांड से, इस एपिसोड से कहीं ना कहीं हमारी इमेज जो है उसको भी एक धक्का लग रहा है। पीटी उषा जो कुछ अध्यक्ष हैं ओलंपिक संघ की, उन्होंने कहा कि पहलवानों को धरने पर नहीं बैठना चाहिए था, इससे देश की इमेज खराब होती है, हुई है। तो क्या देश की इमेज इससे नहीं खराब हो रही है कि पहलवान जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय पहलवान हैं वो दो बार धरने पर बैठे, मजबूरी में बैठना पड़ा उनको, एक बार जनवरी में बैठे, एक बार फिर अभी बैठे। आखिर उनके सामने ऐसी क्या मजबूरी थी, क्यों उन्हें धरने पर बैठना पड़ा? क्यों नहीं उनके, जब उन्होंने आवाज़ पहली बार उठाई तो उनके उन, उनकी आवाज़ को सुना गया, उनकी आवाज़ पर गौर क्यों नहीं किया गया? क्यों नहीं FIR दर्ज की गई ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ? क्यों नहीं Delhi Police ने जांच की? अगर जांच की होती तो उसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता। तो क्या इसमें हमारी इमेज नहीं खराब हो रही है? लेकिन पहलवान धरने पर बैठ जाए, महिला पहलवान, तो उससे इमेज खराब हो रही है। और वो पहलवान जो पीटी उषा को देखकर बड़े हुए हैं, उनसे प्रेरणा ली है उन लोगों ने। खैर, ये एक दूसरा मसला है। तीसरा मसला ये है कि आखिर बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? अगर हम इसको राजनीतिक चश्मे से देखें तो इसके दो तीन मायने हैं। पहली बात तो ये है कि ब्रजभूषण शरण सिंह Uttar Pradesh में पूर्वांचल के एक कद्दावर नेता हैं। आपको बता दूं कि छात्र संघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, पहलवान भी रह चुके हैं और कुश्ती से बड़ा प्रेम है उनको। और साथ ही साथ वो 1999 से लगातार कैसरगंज से सांसद रहे हैं। जहाँ तक भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष पद की बात है तो वो 2011 से इस पर काबिज हैं। तीसरी बार 2019 में वो इस कुश्ती संघ के अध्यक्ष चुने गए थे। बीच में सिर्फ एक बार 2009 में जब उनका बीजेपी से मतभेद हो गया था, तब बृजभूषण शरण सिंह जो है समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़े थे 2009 में और सांसद हुए थे। उनके बेटे प्रतीक भी गोंडा से विधायक हैं, दो बार के विधायक हैं, उनकी पत्नी भी सांसद रह चुकी हैं। और एक राजपूत चेहरा है, एक अगर कहा जाए तो पूर्वांचल की अगर हम राजनीति की बात करें तो एक राजपूत चेहरा है ब्रजभूषण शरण सिंह का, और वो काफ़ी दबदबा है उनका इलाके में, खासकर बलरामपुर, गोंडा और अयोध्या जैसे जो आसपास के ज़िले हैं उनका उनका खासा प्रभाव माना जाता है। और अगर प्रभाव की बात करें तो लगभग एक दर्जन सीटें ऐसी हैं जहां पर ब्रजभूषण शरण सिंह का समीकरण जो है वो भारी पड़ता है। और मुझे लगता है कि यही कारण है कि जिसकी वजह से पार्टी या आला कमान जो भी आप कह लीजिए, वो ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं कर पाया है या करने के मूड में नहीं है या हिचकिचा रहा है। लेकिन मामला अब हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहलवानों के समर्थन में Uttar Pradesh, पश्चिमी Uttar Pradesh के साथ साथ हरियाणा और राजस्थान की जो खाप पंचायतें हैं वो भी उनके समर्थन में उतर आई हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अब युवा तबका भी इन पहलवानों के समर्थन में उतर आया है। आज लखनऊ में, लखनऊ विश्वविद्यालय में जो छात्र थे उन्होंने प्रदर्शन किया है इन पहलवानों के समर्थन में। छात्र छात्राओं ने प्रदर्शन किया लखनऊ विश्वविद्यालय में, इन छात्र छात्राओं के समर्थन में आज प्रदर्शन किया है। तो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर ये बात चुभ रही है कि आखिर बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है, या जांच हुई तो उसकी रिपोर्ट क्यों नहीं सामने आई, या उनके खिलाफ FIR दर्ज करने में इतनी देरी क्यों हुई। तो जाहिर सी बात है बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अब FIR दर्ज हो जाएगी, Delhi Police जांच करेगी, सुप्रीम कोर्ट के नोटिस में है ये, सुप्रीम कोर्ट इसका संज्ञान ले रहा है, तो अब कुछ न कुछ ज़रूर होगा। और जब ये होगा तो उस वक्त बृजभूषण शरण सिंह क्या करेंगे ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल देखने वाली बात यह भी है कि इतने विरोध के बाद और धीरे-धीरे जो जनमानस में इसका एक विपरीत असर जा रहा है, उसके बाद ये भी देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी जो है अपने इस सांसद के खिलाफ कोई कार्रवाई करती है या नहीं करती है, क्या करती है, ये देखने वाली बात होगी। जो भी होगा वो खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए यूपी न्यूज़, इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो इसे फॉलो करिए। Thank you.